हेलो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। एचआरटीसी ने यात्रियों को दी सुविधा, काउंटर पर क्यूआर कोड स्कैन कर दे सकेंगे किराया। जय हिमाचल पथ परिवहन निगम ने यात्रियों को बुकिंग काउंटर पर क्यूआर कोड स्कैन कर किराए के भुगतान की सुविधा का तोहफा दिया है। सुविधा शुरू होने से यात्रियों और एचआरटीसी के बुकिंग क्लर्कों को खुले पैसे की किल्लत से निजात मिल जाएगी। वहीं प्रदेश के सभी बुकिंग काउंटरों के अलावा चंडीगढ़, दिल्ली, हरिद्वार, देहरादून सहित अन्य बाहरी राज्यों के बुकिंग काउंटर पर भी यह सुविधा शुरू हो गई है। बता दें कि एचआरटीसी ने क्यूआर कोड स्कैन कर किराए के भुगतान की सुविधा के लिए पेटीएम मोबाइल वॉलेट कंपनी से करार किया है। वह कंपनी ने निगम के सभी बुकिंग काउंटरों पर स्कैन कोड और साउंड बॉक्स उपलब्ध करवा दिए हैं। वह किराए का भुगतान होते ही साउंड बॉक्स पर संदेश आएगा, जिससे यात्री और बुकिंग क्लर्क को किराए की अदायगी का पता चलेगा। वहीं बता दें कि गूगल पे, फोन पे, पेटीएम, भीम यूपीआई, एसबीआई यूनो सहित अन्य डिजिटल वॉलेट के माध्यम से क्यूआर कोड स्कैन किराए का भुगतान हो सकेगा। वहीं निगम ने नई हाईटेक टिकटिंग मशीनों की खरीद शुरू कर दी है। इन मशीनों की मदद से बस में यात्री डिजिटल वॉलेट या एटीएम डेबिट डेबिट व क्रेडिट कार्ड से किराए का भुगतान कर सकेंगे। डूगर परियोजना के शीघ्र निर्माण को लेकर एनएचपीसी अधिकारियों और सरकार से करूंगी बात। जय हिमाचल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष एवं सांसद प्रतिभा सिंह ने सोमवार को कहा कि वह मंडी संसदीय क्षेत्र के तहत चंद्रभागा नदी पर लूज धरवास क्षेत्र में डूगर जल विद्युत परियोजना 500 मेगावाट के कार्य निर्माण पर तेजी लाने के लिए एनएचपीसी के अधिकारियों और राज्य सरकार से बातचीत करेंगी। उन्होंने कहा कि इस परियोजना के बनने से एक ओर जहां पांगी घाटी में विद्युत की समस्या से लोगों को राहत मिली है, वहीं चंद्रभागा नदी के जल का भी पूरा दोहन हो सकेगा। वहीं प्रतिभा सिंह ने कहा है कि लूज धारवास क्षेत्र में बनने वाली डूगर जल विद्युत परियोजना 500 मेगावाट प्रदेश में विद्युत उत्पादन के क्षेत्र में बहुत ही उपयोगी सिद्ध होगी। एक और जहां इस परियोजना के बनने से संपूर्ण पांगी घाटी को बिजली की समस्या से छुटकारा मिलेगा, वहीं प्रदेश की आर्थिकी भी मजबूत होगी। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि पांगी घाटी में बनने वाली इस परियोजना से इस क्षेत्र में विकास को गति मिलेगी, व युवाओं को रोजगार के कई अवसर पर उपलब्ध होंगे। अमृतसर से शिमला के लिए 16 नवंबर से शुरू होंगी हवाई सेवा, इतना होगा एक तरफा का किराया। जे पंजाब के अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा अमृतसर से शिमला के लिए 16 नवंबर से उड़ान सेवा शुरू होगी, जिससे एक तरफ का किराया उन्नीस सौ उन्नीस रुपये निर्धारित किया गया है। वहीं उड़ान योजना के तहत किराए पर सरकार 50% सब्सिडी दे रही है। इस उड़ान सेवा के शुरू होने से यात्री एक घंटे में अमृतसर से शिमला पहुंच पाएंगे। इससे पर्यटन उद्योग को फायदा मिलने की उम्मीद है। यह उड़ान सेवा प्रत्येक मंगलवार, गुरुवार और शनिवार को होगी। वह शिमला से अमृतसर के लिए सुबह आठ बजकर दस मिनट पर उड़ान भरेगी, जो सुबह नौ बजकर दस मिनट पर अमृतसर पहुंचेंगी। इसके साथ ही अमृतसर से शिमला के लिए सुबह नौ बजकर पैंतीस मिनट पर उड़ान होगी और शिमला में सुबह दस बजकर पैंतीस मिनट पर पहुंचेगी। वहीं पर्यटकों के साथ साथ स्थानीय लोग भी इस सेवा का फायदा उठा सकेंगे और आने जाने से आने जाने समय की बचत होगी। वहीं प्रदेश में विंटर टूरिस्ट सीजन शुरू हो गया है। वहीं पहाड़ों पर जैसे ही ज़्यादा बर्फबारी होगी, उसके बाद अधिक संख्या में पर्यटक पहाड़ों का रुख करेंगे।
जयराम ठाकुर बोले, हिमाचल में चुनावी वादे पूरा किए बिना देश भर में प्रचार कर रही है कांग्रेस। जे नेता प्रतिपक्ष जयराम ठाकुर ने कहा कि सरकार प्रदेश में ठप पड़े विकास कार्यों को फिर से शुरू करें। कांग्रेस के सत्ता में आने के बाद से प्रदेश में विकास से जुड़े सारे कार्य ठप पड़े हैं। उन्होंने कहा कि चुनाव से पहले प्रदेश के लोगों को दी गई गारंटियां पूरी नहीं की है, लेकिन देश के पांच राज्यों में हो रहे विधानसभा चुनावों में फिर से गारंटी दे रही है। वह जयराम ठाकुर ने कहा कि सरकार प्रदेश के लोगों लोगों से झूठ बोलने के बजाय प्रदेश के लोगों के हितों का ध्यान दें। चंबा बस अड्डा के पास रावी नदी में समाये दो बाइक सवार, एक का शव बरामद, दूसरे की तलाश जारी। जे जिला चंबा के न्यू बस अड्डा के समीप एक हादसा पेश आया है। यहाँ दिवाली की रात दो बाइक सवार रावी नदी में समा गए। वह नदी का बहाव तेज होने के चलते दोनों को कोई सुराग नहीं लग पाया है। वह घटना की जानकारी सोमवार सुबह लोगों को उस समय मिली जब उन्होंने सड़क किनारे बाइक को गिरा देखा। वह घटना की सूचना मिलते ही पुलिस की टीम ने मौके पर पहुंचकर युवाओं की तलाश शुरू कर दी है। वह दोपहर बाद पुलिस टीम ने रावी नदी में बहकर लापता हुए एक युवक का शव अच्छा शव परेल पुल के पास से बरामद कर लिया है। वैसे वहीं मृतक युवक की पहचान अभय निवासी गांव छुदरा के तौर पर हुई है। हालांकि नदी में बहे दूसरे युवक का अभी तक कोई भी सुराग नहीं लग पाया है। धर्मशाला में paragliding accuracy free world cup का आयोजन, देश विदेश के संतानवे पैराग्लाइडर्स ले रहे हिस्सा। जे बीड़ बिलिंग को पैराग्लाइडिंग के क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहचान देने वाले के बाद अब धर्मशाला में पैराग्लाइडिंग का आयोजन हो रहा है। यहाँ पैराग्लाइडिंग एक्यूरेसी फ्री वर्ल्ड का आयोजित किया जा रहा है। वह पाँच दिन तक चलने वाले इस फ्री वर्ल्ड कप में पाँच देशों के प्रतिभागी हिस्सा ले रहे हैं। बता दें कि प्रतियोगिता में अमेरिका, नेपाल, ब्राजील और स्पेन के पैराग्लाइडर्स भाग लेने पहुंचे हुए हैं। इसके अलावा भारतीय थल सेना और भारतीय वायुसेना के पैराग्लाइडर्स भी इस प्रतियोगिता का भाग हिस्सा बन रहे हैं। वहीं Himachal Pradesh के पैराग्लाइडर्स के लिए यह एक बड़ा आयोजन है। वहीं पहाड़ी राज्य Himachal Pradesh के भी कई पैराग्लाइडर्स इस फ्री वर्ल्ड कप में भाग ले रहे हैं। रामपुर में अठारह से होगी आर्मी के इन पदों पर भर्ती, एडमिट कार्ड हुए जारी। जी हां, इंडियन आर्मी अग्निपथ योजना के तहत 18 से 24 नवंबर तक रामपुर बुशहर के पृथ्वी मिलिट्री स्टेशन अवेरी पट्टी में भर्ती रैली आयोजित करेगी। यह भर्ती Agniveer GD, Agniveer technical, Agniveer clerk SKT और अग्निवीर ट्रेड्समैन पदों के लिए होगी। वह शिमला, सोलन, सिरमौर और किन्नौर के युवाओं के लिए सरकारी नौकरी पाने का यह बेहतरीन मौका है। बता दें कि ऑनलाइन परीक्षा पास उम्मीदवारों को फिजिकल टेस्ट के लिए एडमिट कार्ड उनके रजिस्टर ईमेल आईडी पर जारी हो गया है। वह सेना भर्ती कार्यालय शिमला के भर्ती निदेशक कर्नल पुष्पिंदर कौर ने युवाओं से आह्वान किया है कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने में कोई भी दिक्कत होने से भर्ती कार्यालय शिमला में helpline number zero one seven seven two six five two eight zero four पर संपर्क करें। इसके साथ ही बता दें कि सभी उम्मीदवारों से यह अनुरोध है कि वे रेती मैदान में दी गई तारीख पर सुबह चार बजे पहुंचें, साथ में एडमिट कार्ड की कलर कॉपी बिना फोल्ड किए हुए लाएं। उन्होंने बताया कि उम्मीदवार अपने साथ दसवीं एवं बारहवीं पास की मार्कशीट, मूल निवासी स्थानीय प्रमाण पत्र, डोगरा माइनॉर माइनॉरिटी प्रमाण पत्र, जाति प्रमाण पत्र, चरित्र प्रमाण पत्र केवल नायब तहसीलदार या तहसीलदार द्वारा ऑनलाइन जारी किया हुआ किया हुआ लाएं। वह साथ में उम्मीदवारों को एफिडेविट एफिडेविट यानी कि भर्ती नोटिफिकेशन के अनुसार 20 रंगीन पासपोर्ट साइज फोटो और अविवाहित होने का प्रमाण पत्र लाना होगा। वह जिन उम्मीदवारों के पास टेक, टेक्निकल शिक्षा प्रमाण पत्र एनसीसी और वेद खेलकूद प्रमाण पत्र हो तो उसे अपने साथ जरूर लेकर आएँ। वह एडमिट कार्ड प्रवेश द्वारा प्रवेश द्वार पर बारकोड रीडर से स्कैन किया जाएगा। टीम ऑफ वर्ल्ड कप 2023 की कप्तानी विराट को, भारत के चार खिलाड़ी। जय क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने टीम ऑफ वर्ल्ड कप के लिए 11 खिलाड़ियों को चुना है। वह टीम में भारत के चार खिलाड़ियों को जगह मिली है। वह विराट कोहली के अलावा रविंद्र जडेजा, मोहम्मद शमी और जसप्रीत बुमराह को टीम ऑफ वर्ल्ड कप में शामिल किया गया है। बता दें कि टीम की कप्तानी विराट कोहली को सौंपी गई है। उन्हें नवंबर उन्हें नंबर चार पर बल्लेबाजी करने को जगह मिली है। आईसीसी के हॉल ऑफ फेम में शामिल हुए सहवाग, डायना एडुल्जी और डी सिल्वा। जी हाँ, टीम इंडिया के पूर्व क्रिकेटर वीरेंद्र सहवाग को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के हॉल ऑफ फेम में जगह मिली है। वह सहवाग के अलावा भारतीय महिला टीम की पूर्व खिलाड़ी डायना एडुलजी एडुल्जी और श्रीलंकाई दिग्गज अरविंद डी सिल्वा को भी हॉल ऑफ फेम में शामिल किया गया है। इसके साथ ही हॉल ऑफ फेम में शामिल होने वाले खिलाड़ियों की कुल संख्या 112 हो गई है। त्योहारों पर जरा संभल कर करें ऑनलाइन शॉपिंग, ठगों ने लगाई है फील्डिंग। जे त्यौहार के सीजन में अब जबकि ऑनलाइन शॉपिंग में ऑफर्स की भरमार है, वहीं लोगों को तगड़े डिस्काउंट और जीरो परसेंट ब्याज पर ब्याज पर लोन लेने का अवसर खूब खूब भा रहा है। लेकिन जरा संभल कर अवसर ऐसे लुभाने अवसर के पीछे ठगों की फील्डिंग लगी होती है। ऐसे में कंपनी की प्रोफाइल और उसकी विश्वसनीयता को जांच कर ही खरीदारी करें। वहीं हिमाचल के साइबर क्राइम मेल ने लोगों के लिए यह अलर्ट जारी किया है। इसके अनुसार किसी भी बम्पर ऑफर पर क्लिक करते समय ग्राहकों को बेहद सावधान रहना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि असली जैसा दिखने वाला ऑफर कोई ठगी का लिंक हो और इस अवसर पर क्लिक अच्छा इस ऑफर पर क्लिक करते ही साथ ही आपके अच्छा आपके बैंक खाते से राशि निकाल सकते हैं। शिमला के धामी में प्राचीन 25 मिनट चला पत्थर युद्ध, खून बहने पर रुका खेल, इस दिन दी जाती थी मानव बलि। जी हां, शिमला से सटे धामी इलाके में दीपावली से अगले दिन सोमवार को प्राचीन पत्थर युद्ध का आयोजन हुआ। इस दौरान युवाओं के बीच पत्थरों की जमकर बरसात हुई। वह युवाओं ने एक दूसरे पर जमकर पत्थर बरसाए। दरअसल ये मौका था क्षेत्र के ऐतिहासिक पत्थर मेले का। बता दें कि सोमवार दोपहर करीब ढाई बजे राज दरबार में नरसिंह भगवान मंदिर तथा देव कुक अच्छा मैंने देव कुर्ग कुर्गन की पूजा अर्चना कर राज दरबार से राजवंश के उत्तराधिकारी कंवर जगदीप सिंह की अगुवाई में मेला स्थल तक शोभा यात्रा निकाली गई। वहीं स्कूल के समीप बने काली माता मंदिर में पूजा अर्चना की गई। इसके बाद राजवंश राजवंश धमेड़ की ओर से पत्थर फेंककर ऐतिहासिक पत्थर मेले धामी की शुरुआत हुई। उन्नीस तक हिमाचल में साफ रहेगा मौसम, अधिकतम तापमान लुढ़का। जय हिमाचल में अभी एक सप्ताह तक मौसम के साफ व शुष्क रहने की संभावना है। वह मौसम विभाग के अनुसार 19 नवंबर तक प्रदेश के सभी क्षेत्र में मौसम साफ बना रहेगा। वह पिछले 24 घंटे में राज्य का मौसम शुष्क रहा और न्यूनतम तापमान में कोई बड़ा बदलाव नहीं हुआ, लेकिन अधिकतम तापमान में उल्लेखनीय गिरावट आई है। वह जिससे सोमवार को ऊना में प्रदेश का अधिकतम तापमान 28 डिग्री रहा, जबकि राजधानी शिमला का अधिकतम तापमान 18.4 डिग्री अंक आंका गया है। वहीं प्रदेश का न्यूनतम तापमान केलांग में माइनस एक एक डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। वहीं बीते दिनों प्रदेश के उच्च पर्वतीय क्षेत्र में बर्फबारी व मैदानी इलाकों में बारिश होने के कारण तापमान में गिरावट आई है और लोग ठंड से ठिठुरने लगे हैं। सुक्खू के शिमला लौटने के बाद पटरी पर आई सरकारी व्यवस्था। जी मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू के शिमला लौटने के बाद सरकारी व्यवस्था पटरी पर आ गई है। उन्होंने शिमला पहुंचने के बाद उच्च अधिकारियों से सरकार की तरफ सरकार की तरफ से चलाई जा रही योजनाओं की फीडबैक ली। वहीं मुख्यमंत्री मंगलवार को अधिकारियों से अलग से बैठक कर सकते हैं, जिसमें विभिन्न सरकारी कामकाज की विस्तृत समीक्षा की जाएगी। इसके अलावा मुख्यमंत्री ने पहले ही अधिकारियों को निर्देश दिए हैं कि 18 नवंबर को होने वाली मंत्रिमंडल बैठक के लिए प्रस्ताव लाएं, ताकि सरकारी योजनाओं का लाभ आम आदमी को मिलता रहे। बता दें कि मंत्रिमंडल बैठक में मुख्य मुख्यमंत्री की बजट घोषणाओं पर मुहर लगने की संभावना है। पेपर लीक मामले में पूर्व सचिव के खिलाफ कोर्ट में चालान नहीं हो पाया पेश, कार्यप्रणाली पर सवाल। जे बहुचर्चित पेपर लीक मामले में हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग के पूर्व सचिव को लेकर बरती जा रही नरमी से जांच एजेंसी और सरकार की कार्यप्रणाली पर सवाल उठने शुरू हो गए हैं। वह पूर्व सचिव के खिलाफ कोर्ट में चालान भी पेश नहीं हो पाया है। वह दरअसल तेईस दिसंबर 2022 को पेपर लीक का पहला मामला सामने आया था। बता दें कि विजिलेंस ने आयोग की गोपनीय शाखा की वरिष्ठ सहायक पद से निलंबित उमा आजाद समेत पांच लोगों को गिरफ्तार किया था। तब से अभी तक चौदह पोस्ट कोड की भर्तियों के पेपर लीक की पुष्टि होने के बाद विजिलेंस थाना हमीरपुर में तेरह एफआईआर दर्ज हो चुकी है। बता दें कि एचएएस अधिकारी डॉक्टर जितेंद्र कंवर भंग होने से पूर्व कर्मचारी चयन आयोग में सचिव के अलावा परीक्षा नियंत्रक भी रहे हैं। इसके चलते प्रत्येक भर्ती परीक्षा में उनकी अहम जिम्मेदारी निश्चित है। वह कुछ दिन पुलिस रिमांड और न्यायिक रिमांड में रहने के बाद वे रिहा हो चुके हैं। कुल्लू के पड़ारानी गांव में भड़की आग, मकान जलकर राख, लाखों का नुकसान। जे कुल्लू जिले में दिवाली के दौरान तीन जगहों पर आग की घटनाओं में लाखों का नुकसान हुआ है। वे बंजार की ग्राम पंचायत चकूरठा के पड़ारानी गांव में दस कमरों का ढाई मंजिला मकान जलकर राख हो गया। वह दूसरी घटना भैकली के कोठीसारी में पेश आई है। यहाँ डेढ़ मंजिला मकान आग की भेंट चढ़ गया। वहीं अखाड़ा वहीं अखाड़ा बाजार में एक बाथरूम में आग लग गई। वहीं तीन जगहों पर करीब बीस लाख रुपए का नुकसान हुआ है। भारत नहीं दिखाएगा नरमी, यूएन मानवाधिकार परिषद की बैठक में कनाडा को सुनाई खरी खरी। जे संयुक्त राष्ट्र के मानवाधिकार आयोग की बैठक में भी भारत ने साफ तौर पर कनाडा को कहा कि उसे उसे अतिवाद फैलाने वाले समूहों पर रोक लगानी होगी और अभिव्यक्ति की आज़ादी के हो रहे दुरुपयोग को भी रोकना होगा। वहीं यूएनएचआरसी की यह बैठक कनाडा में मानवाधिकार की स्थिति की समीक्षा को लेकर ही थी, जिसमें भारतीय प्रतिनिधि ने भारत की मौजूदा चिंताओं को सामने रखने में कोई कोताही नहीं की। बीजेपी की सरकार आई तो मुफ्त कराएंगे राम रामलला के दर्शन, अमित शाह ने रैली में मतदाताओं से किया वादा। जे मध्य प्रदेश के गुना में अमित शाह ने एक सार्वजनिक रैली में भाग लिया। अमित शाह ने इस रैली में राम मंदिर का मुद्दा उठाया। उन्होंने राम मंदिर को लेकर कांग्रेस पार्टी की आलोचना करते हुए उन पर मंदिर के निर्माण में बाधा डालने का आरोप लगाया है। उन्होंने सभा में कहा है कि अगर मध्य प्रदेश में बीजेपी की सरकार आती है तो रामलला के दर्शन का खर्च वहन करेगी।
लगातार चौथे महीने महंगाई दर में गिरावट, अक्टूबर में चार दशमलव आठ सात प्रतिशत रही खुदरा महंगाई दर। जी अक्टूबर महीने में खुदरा महंगाई दर घटकर चार दशमलव आठ सात प्रतिशत रही है। वह महंगाई दर या गिरावट लगातार तीन महीने से देखने को मिल रही है। वह सितंबर महीने में महंगाई दर पाँच दशमलव जीरो दो परसेंट और अगस्त में यह छः दशमलव आठ तीन फीसदी थे। वह जानकारों का मानना है कि त्योहारी सीजन में ग्राहकों ने जमकर खरीदारी की है, जिसके चलते महंगाई दर में कमी देखने को मिली है। प्रधानमंत्री मोदी 15 नवंबर को देंगे आदिवासियों को चौबीस हजार करोड़ रुपए का सौगात, पीएमपीवीटीजी डेवलपमेंट मिशन को करेंगे लॉन्च। जे प्रधानमंत्री मोदी 15 नवंबर को आदिवासियों को चौबीस हजार करोड़ रुपए का सौगात देने जा रहे हैं। वे पीएम यह सौगात 15 नवंबर को जनजातीय गौरव दिवस के अवसर पर दे रहे हैं। वह केंद्रीय बजट 2023-24 में विशेष रूप से कमजोर जनजातीय समूह यानी कि पीवीटीजी की सामाजिक आर्थिक स्थितियों में सुधार के लिए प्रधानमंत्री पीवीटीजी विकास मिशन की शुरुआत की घोषणा की गई थी। वह पीएम वहीं पीएम इसी पीवीटीजी मिशन का शुभारंभ करने वाले हैं। गृह मंत्रालय का बड़ा फैसला, मैतेई समुदाय के इन संगठनों पर लगाया प्रतिबंध। जी हां, मणिपुर में जारी हिंसा के बीच केंद्रीय गृह मंत्रालय ने बड़ा फैसला लिया है। बता दें कि गृह मंत्रालय ने मैतेई समुदाय के नौ संगठनों को चरमपंथी संगठन घोषित किया है। साथ ही संगठनों पर कुछ सालों के लिए प्रतिबंध लगा दिया गया है। वहीं अच्छा गृह मंत्रालय ने आज पीपुल्स लिबरेशन आर्मी पीएलए और इसकी राजनीतिक शाखा revolutionary people's front, united national liberation front और इसकी और इसकी सशस्त्र शाखा मणिपुर पीपुल्स आर्मी को चरमपंथी संगठन घोषित किया है। इन संगठनों पर पाँच साल के लिए प्रतिबंध लगाया गया है। पंजाब प्रांत में भीषण सड़क हादसा, बारह लोगों की मौत, पुलिस ने किशोर चालक को किया गिरफ्तार। जी हां, पाकिस्तान के पंजाब प्रांत में दो अलग अलग सड़क दुर्घटनाओं में कुल बारह लोगों की मौत हो गई। वहीं पुलिस ने बताया कि पहली घटना रविवार को लाहौर के पोश इलाके डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी में हुई, लेकिन पुलिस ने बताया कि डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी में हुई दुर्घटना के दौरान एक किशोर गाड़ी को चला रहा था और उसको मौके से मैंने गिरफ्तार कर लिया गया है। नेपाल ने चीन को दिया जोर झटका, टिकटॉक पर लगाया बैन। जी हाँ, ए एन आई काठमांडू नेपाल की मैंने पुष्प कमल दहल सरकार ने चीन के खिलाफ बड़ा कदम उठाया है। नेपाल के संचार मंत्री सोमवार को कहा है कि कैबिनेट की बैठक में नेपाल सरकार ने टिकटॉक पर बैन लगाने का फैसला किया है। वहीं बता दें कि इससे पहले भी भारत समेत कई देशों सुरक्षा कारणों से टिकटॉक पर बैन लगा चुके हैं। बता दें कि यह फैसला ऐसे समय में आया है जब चीन नेपाल के साथ नजदीकियां बढ़ा रहा है और उसे जो और उसे रणनीतिक तरीके से अपनी ओर झुकाना चाहता है। स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय में ग्रुप बी व सी के चार सौ सतासी पदों पर निकली भर्ती, ये रही डिटेल। जी हां, सरकारी नौकरी की तलाश कर रहे युवाओं के लिए सुनहरा मौका है। वह स्वास्थ्य सेवा महानिदेशालय की ओर से ग्रुप बी व सी के चार सौ सतासी पदों पर भर्ती के लिए आवेदन प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। जो उम्मीदवार इस भर्ती में भाग लेना चाहते हैं और इसके लिए योग्यता रखते हैं वे डी जी एच एस के पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस पेज पर उपलब्ध करवाए गए डायरेक्ट लिंक पर क्लिक करके भी फॉर्म भर सकते हैं। वहीं एप्लीकेशन फॉर्म भरने की अंतिम तिथि तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तय की गई है।
एम्स बिलासपुर में प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर पदों पर हो रही भर्ती, जल्द करें अप्लाई। जी हाँ, All India Institute of Medical Sciences Bilaspur की ओर से प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर पदों पर भर्ती चल रही है। इस भर्ती में शामिल होने के लिए उम्मीदवार 30 नवंबर 2023 तक ऑनलाइन माध्यम से गूगल लिंक के माध्यम से आवेदन कर सकते हैं। वह फॉर्म की हार्ड कॉपी भेजने की अंतिम तिथि 6 दिसंबर 2023 दी गई है। वहीं ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने के साथ ही आपको पूर्ण रूप से भरे हुए आवेदन पत्र एवं संबंधित दस्तावेजों को 6 दिसंबर 2023 शाम 5 बजे तक एम्स बिलासपुर में आवश्यक भेज दें। असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर निकली भर्ती, हिंदी सहित इन विषयों में है जॉब का मौका। जी हाँ, इस वैकेंसी के लिए आवेदन करने वाले U R, O B S, E W S श्रेणी अभ्यर्थियों को बतौर आवेदन शुल्क पाँच सौ रुपये देनी होगी। वहीं S C, S T, P W S और महिला उम्मीदवारों को आवेदन शुल्क के भुगतान से छूट दी गई है। इस वैकेंसी के माध्यम से कुल उनचालीस पदों पर नियुक्तियां की जाएंगी। वहीं असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर हिंदी, इंग्लिश, बॉटनी सहित अन्य पदों पर भर्ती की जाएगी। पर्यटकों के लिए बहाल हुआ रोहतांग दर्रा, समुद्र तल से तेरह हज़ार पचास फीट की ऊंचाई पर पहुंचे 280 वाहन। जय हिमपात के कारण बंद रोहतांग दर्रा पर्यटकों के लिए बहाल हो गया है। समुद्र तल से तेरह हज़ार पचास फीट की ऊंचाई पर स्थित रोहतांग के बहाल होते ही सोमवार को परमिट प्राप्त 280 पर्यटक वाहन दर्रे में पहुंचे। वह रोहतांग सहित सभी पर्यटन स्थलों में रौनक बढ़ने लगी है। वह सोमवार को मनाली व लाहौल की सभी पर्यटन स्थलों में धूप खिली रही। वह बर्फ देखने के लिए पर्यटक मढ़ी, कोकसर व ग्राम्फू पहुंचे। बच्चों से है प्यार तो प्राइमरी टीचर का करियर है बेस्ट, ये है भर्ती के नए योग्यता मानदंड। जी हमारे देश में शिक्षक को भगवान से भी ऊपर दर्जा दिया गया है। अगर आपको भी बच्चों के साथ अच्छा लगता है और उन्हें प्यार से प्यार से हैंडल कर सकते हैं तो प्राइमरी शिक्षक बनकर आप अपने करियर को एक नई दिशा दे सकते हैं। बता दें कि प्राइमरी टीचर बनने के लिए अभ्यर्थी स्नातक के साथ डीएलएड उत्तीर्ण होना चाहिए और साथ ही टीईटी यानी कि सीटीईटी उत्तीर्ण होना भी अनिवार्य है। गूगल से कर आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि AI free online course, job के बढ़ेंगे अवसर। जे Google free certificate course AI Google की ओर से ऐसे कई सर्टिफिकेट फ्री में उपलब्ध करवाए जाते हैं, जिनको करके आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यानी कि एआई से संबंधित बारीकियां सीखकर अपने करियर में बहुत बेहतर कर सकते हैं। इन कोर्सेज में कुछ free online course image generate जैसे generator AI, generative AI, image image अच्छे कैप्शनिंग मॉडल आदि हैं। इनको करके आप अच्छी जॉब पा सकते हैं। लोगों को मोदी की गारंटी पर भरोसा, पांच राज्यों में बनेगी भाजपा की सरकार, खास बातचीत में बोले नड्डा। जी अगले साल होने वाले लोकसभा चुनाव से पहले हो रहे पांच राज्यों के चुनाव नतीजे पर हर किसी की नजर है। दरअसल इसके सांकेतिक असर की बड़ी व्याख्या होने वाली है। वह लिहाजा वादों और दावों की भरमार है। ऐसे में भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा जनता को यह समझाने से नहीं चूकते हैं कि दूसरे दल वादे करते हैं अच्छा भर अच्छे अच्छे भरमाने के लिए, लेकिन भाजपा का वादा मोदी की गारंटी है, यानी जो कहा जा रहा है वह सौ फीसदी पूरा होगा।
चलिए वहीं चलते हैं आज की आखिरी खबर। सीटीईटी पेपर वन और और टू के लिए देनी होगी इतनी फीस, तेईस नवंबर तक भरे रजिस्ट्रेशन फॉर्म। जे सेंट्रल टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट जनवरी सेशन के लिए फिलहाल आवेदन की प्रक्रिया चल रही है। वह केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की ओर से सीटीईटी 2024 जनवरी सेशन के लिए रजिस्टर फॉर्म अधिकारिक वेबसाइट C TET dot dot nic dot in पर स्वीकार किए जा रहे हैं। इस परीक्षा के लिए आवेदन पत्र तेईस नवंबर तक स्वीकार किए जाएंगे। बता दें कि इच्छुक और योग्य उम्मीदवारों को सलाह दी जाती है कि वे आधिकारिक वेबसाइट पर जाकर समय से आवेदन कर दें। दोस्तों आज की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं कि आप न्यूज़ को किस जिले और पंचायत से देख रहे हैं। Thank you, all the best, जय हिंद, जय हिमाचल।